शाहपुर विधानसभा से ताल्लुक रखने वाली विधायिका और कैबिनेट मंत्री सरवीण चौधरी ने कोविड-19 महामारी को लेकर अपनी प्रतिक्रिया ज़ाहिर करते हुए कहा कि इस महामारी से देश ही नहीं बल्कि दुनिया भी चपेट में आई है, मगर हिन्दोस्तान में इसे प्रधानमंत्री ने बड़े ही निराले अंदाज में इसे निपटाने में अपनी अहम भूमिका निभाई है। साथ ही इस संकट की घड़ी में सबको एक साथ लेकर चले हैं। वहीं हिमाचल प्रदेश में भी मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने इस महामारी पर जीत हासिल करने के लिए अपना अनूठा योगदान दिया है। उन्होंने समय समय पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके प्रदेश के एक एक कोने पर नज़र बनाए रखी और प्रदेशवासियों को ढांढस बढ़ाते रहे। हालाँकि वो खुद भी इस महामारी की चपेट में आए, मगर उन्होंने इसका इलाज कर उस पर विजय पाई। वहीं सरवीण चौधरी ने कहा कि चाहे कोई भी महामारी आए, सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है फंड की, और उसमें भी प्रदेश के लोगों ने अपना भरपूर योगदान दिया। महिला मंडलों, समाज सेवी संस्थाओं समेत कई लोगों ने इस महामारी के दौर में अपना अपना अलग अलग तौर तरीकों से योगदान देते हुए अपनी अहम भूमिका अदा की है।
कोविड 19 महामारी की बात है, मुझे लगता है ये पूरे विश्व की एक समस्या थी जिसको बहुत सुंदर तरीके से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसको निपटाया है और प्रदेश में श्री जयराम ठाकुर जी ने अनेकों बार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके इस प्रदेश के लोगों को आगाह किया और जो जो उनकी सहायता, जो बीमार लोग हुए, जो कोविड की चपेट में आए, मुख्यमंत्री स्वयं उसकी चपेट में आए, तो डॉक्टर्स ने उनका इलाज किया और क्लोरोक्वीन जैसी मेडिसिन जो विदेशों में भी गई है, इसमें तो प्रधानमंत्री जी ने हमें जो आगाह किया है, जो वैक्सीन दिया है, उसके लिए, लिए मुझे लगता है कि हमें देश के प्रधानमंत्री का, प्रदेश में मुख्यमंत्री जी का, सब लोगों का, सब समाज सेवियों का धन्यवाद करना होगा जिन्होंने आगे आके इस समस्या से निपटा है। और कोई भी समस्या आती है उसके लिए फंड जरूरी होता है। लोगों ने खुद स्वयं अपनी जेब से पैसा दिया, बहुत सारे महिला मंडल्स ने, बहुत सारे एक्स सर्विसमैन ने, लोगों ने पंचायतों में पैसा इकट्ठा करके सरकारों को दिया कि इस महामारी में जिसको ज़रूरत हो उसके लिए खर्च किया जाए।